दोस्तों हम सभी इस बात को अच्छी तरह जानते और समस्ते हैं कि जिसने इस दुनिया में कदम रखा है वह एक न एक दिन इस दुनिया को अलविदार जरूर कहें इनसानी जीवन कितना ही अस्थीर क्यों ना हो इसकी सबसे बड़ी हकीकत है मौत लेकिन फिर भी मृत्यू एक ऐसा सब्ध है जिससे सुनकर सरीर में अजीब सी सहरन मजोस होने लगती है कोई कितना भी ताकतवर या धनवान वैकती क्यों ना हो मौत एक ऐसा भै है जो अच्छ इसे अवासों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें जानने के बाद आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि किस वैक्ति की मौत कितनी निकट है तो आएद जानते हैं जैसे जैसे समय बीटता जाता है वह वैक्ति अपनी नाख को देख पाने में असमर्थ मसूस करता है जिसकी मौत उसके निकट होती है ऐसा इसलिए होता है यह कि मिर्तिव से कुछ समय पहले वैक्ति की आखे उपर की ओर मोडने लगती है मृत्यू से कुछ समय पहले व्यक्ति को आस्मान के चांद में दरार या फिर वो खंडित नजर आने लगता है सामानने तोर पर जब हम अपने दोनों कानों को हाथों से बंद कर लेते हैं तो फिर भी हमें कोई न कोई आवाज सुनाई देती रहती है लेकिन जिस वैक्ति की मृत्यू नसदीक होती है उसे सिर्फ सन्नाटा महसूस होता है मृत्यू का समय नसदीक आने पर व्यक्ति की परचाई तक उसका साथ छोड़ देती है यहां तक कि तेल पानी में भी उस वैक्ति को अपनी झाय नजर नहीं आती जब किसी वैक्ति का समय पूरा हो जाता है तो उसे अपने मृत्य परिजनों के साथ होने का एसास होता है मृत्यू से दो तीन दिन पहले वैक्ति को किसी साई का अपने साथ होने जैसा एसास होता है मृत्यू से कुछ समय पहले व्यक्ति के सरीर में अजीब सी गंध आने लगती है जिसे मृत्यू गंध कहते हैं जब व्यक्ति को आइने में अपना नहीं किसी और का चेहरा नजर आने लगे तो समझ जाइए उसका अंत समय बहुत निकट है उसकी मौत 24 गंटे की भीतर हो सकती है भगवान सिब ने भी मृत्यू के कुछ संकेत बताये हैं जब व्यक्ति का सरीर पीला सफेद या हलका लाल हो जाए तो समझ जाना चाहिए कि व्यक्ति की मौत 6 महिने के भीतर हो जाएगी मृत्यू से करीब 6 माह पहले व्यक्ति की नाक, मूह, जीव, आदी पत्थर की तरफ करे हो जाते हैं जब कोई व्यक्ति चांद सूरज की रौशनी को देखवाने में अक्षम हो जाए या उसे हर जगा आग का भ्रम होने लगे तो व्यक्ति सिर्फ 6 माह का मेहमान है सितारों की भीर में एक धुरूप तारा होता है, आम तोर पर उसे आसानी से देखा जा सकता है लेकिन अगर व्यक्ति की मौत निकट हो तो उसे धुरूप तारा दिखाई नहीं देता, उसके लिए आस्मान एकदम लाल हो जाता है सपने में उल्लू या उजरे हुए गाउं का दिखना मेत्तु के निकट होने का सांकेत होता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें